ये वीडियो सिर्फ पांच दिनों में आपके regular exercise करने की habit बनवा कर ही छोड़ेगा क्योंकि सिर्फ पांच दिनों में regular exercise करने की habit डालने का जीता जाता example में खुद हूँ बल्कि मुझे तो ऐसी habit डालने में पांच दिन भी नहीं लगे थे क्या बकवास कर रहे हो नहीं भाई में बक्वास में ही कर रहा आप भी सिर्फ इस एक ट्रिक को अपना कर रेगुलर एक्सरसाइज करने की हैविट डाल सकते हैं और ये ट्रिक बहुत आसान है जो वीडियो के इंड तक आपको पता चल जाएगा पर अभी एक्सरसाइज करने के इसको समझे भी ना उस ट्रिक को अपने लाइफ में ढंक से नहीं उतार पाओगे वैसे ही इंपोर्टिंग तो सब हैं पर इन में से मोस्ट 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 इंपोर्टेंट है सिकेंड और ठर्ड जो अभी थोरी देर में मैं आपको बताऊंगा वो सब तो खीक है पर यह होँ ठोए और हाउ कौन सी बला का नाम है बताता हूँ यह कोई rocket science नहीं है इसे समझना बहुत आसान है अभी समझते है part first को और part first है what exercise क्या है what is exercise भाई regular exercise करने की habit डालने के लिए इस वीडियो पर आये हो तो exercise को कि समझते जाओ कि exercise आखिर में है क्या है exercise है कैसी धार है जो human body की काम करने की छमता को सुस्त जीवन जीने की छमता को बढ़ाता है जैसे एक तलवार पर जितनी धार लगाई जाए जितना उसे पीता जाए उतनी ही तेज और मजबूत होती है वैसे ही human body पर exercise काम करता है exercise body को फूतीला तेज और मजबूत बनाता है एक लाइन में कहों तो exercise आपकी body में जंग नहीं लगने देता हमारी सरीर को सरने नहीं देता याद रखना पानी से नहाने वाले सिर्फ लिवास बदलते हैं पर पसीने से नहाने वाले इतिहास बदलते हैं 5 सिकेंज हुआ है हम exercise क्यों नहीं कर पाते आखिरों क्या क्या कारण है जिनकी वज़ाए से हम exercise करने का प्रड़ तो लेते हैं पर उसे regular life में उटा नहीं पाते regular exercise ना कर पाने के तीन बड़े कारण है जिसमें पहला कारण most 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 important है इसलिए इसे थोड़ी देर में बताऊंगा पर अभी सिकेंज बड़े कारण को समझते हैं जो है never start exercise with over confidence हम किसी की motivational वीडियो देखकर या किसी आइडल की अच्छी body देखकर एक जुनून एक जोस में हम exercise शुरू कर देते हैं और यही हमारी सबसे बड़ी गलती रहती है हम अपने जोस में होस खो देते हैं हम सोच समझ कर फैसले नहीं लेते तो अब solution क्या है इन तीनो कारणों के solution मैं third part how में बताऊंगा जिसमें सिर्फ solutions हैं अभी मैं सिर्फ कारण बता रहा हूँ पिक किस वज़ा से हम regular exercise की habit नहीं डबलब कर पाते चलिए अब तीसरे बड़े कारण पर चलते हैं जो है don't do exercise too hard हम जब जोस में exercise करते हैं तो हम सुरुवाट में ही ऐसे ऐसे कठीन exercise करने लगते हैं जो हमारी body के लिए सुरुवाट में अच्छा नहीं होता या हम exercise करने के पहले दिन ही लगातार एक घंटी दो घंटी तक exercise करते हैं जो हमारी body के लिए अच्छा नहीं होता ये गल्तियां भले ही अंजाने में होती हैं पर ये गल्तियां कभी-कभी इंसान की जान ले लेती हैं और ये मैं कोई मनगण कहानी नहीं सुना रहा इसकी प्रूफ है एक्सपर्ट के पास ऐसे कई केसिज आए हैं बुरी आदत यदिवक्त पर ना बदली जाए तो ये हमारा वक्त बदल देती है अब जान लेते हैं मोश्ट-मोश्ट-मोश्ट इंपोर्टेंट कारण को जो है नमबर वन नेवर स्टार्ट एक्सरसाईज जोज का मैंने खतरनाक हिस्सा तो दिखा दिया पर बिना जोज, बिना मॉटिवेशन के हम कभी भी एक्सरसाईज करनाई स्टार्ट ही नहीं कर पाते अगर मॉटिवेशन ना हो तो रोज का यही हाल है आज करेंगे, कल करेंगे सुभा जल्दी उठकर करेंगे, साम को करेंगे हम तेयार रोज होते हैं पर बिना मॉटिवेशन, बिना जोज के exercise हम start ही नहीं कर पाते इसलिए motivation जोस तो जरूरी है regular exercise करने की habit डालने के लिए देखा दस मुझे गोल गोल मत गुमा कभी कहता है जोस motivation गलत है कभी कहता है जोस के बिना regular exercise habit बनाना ही मुश्किल है इसलिए clear कर करना क्या है वर्णा में वीडियो छोड़कर जा रहा हूँ ठीक है ठीक है आपका हुक सराखो पर चलते हैं third part पर जहां सिर्फ आपके हर सवाल का जवाब है जहां सिर्फ solutions है और मार्ट पांच दिनों में regular exercise habit कैसे बनाए इसका भी जवाब चिपा है चुछ इस वीडियो का main topic है part third how कैसे पांच दिनों में regular exercise habit बनाए लेकिन इस सवाल का जवाब जानने से पहले इन तीन points का जवाब समझते है never start exercise never start exercise with over confidence don't do exercise too hard point first आप लोगों के लिए थोड़ा खास है इसलिए उसके बारे में इंड में बात करेंगे अभी point second और third के solution को समझते हैं point second never start exercise with over confidence जिसमें मैंने बताया था हम जोसमें होस्को देते हैं और इसका solution है हमें अपने feelings पर ध्यान ना देकर exercise सुरू करनी होगी कभी एक बैग over confidence हो जाना कभी एकदम demotivate हो जाना इन feelings से उपर उठकर फैसला लेना होगा उपर उठने का मतलब है उन feelings पर कोई ध्यान नहीं देना होगा जब आप feelings पर ध्यान ना देकर अपने काम में focus करेंगे जब ये समझेंगे कि feelings आती जाती रहती हैं कभी भी एक ही feeling नहीं रह सकती तो आप इस feeling के जाल से निकल पाओगे और regular exercise करने के लिए तयार हो जाओगे जिन्दगी आसान नहीं होती इसे आसान बनाना परता है Part 3 Don't do exercise hard इसमें मैंने आपको बताया था कि हमें सुरुवात में कठीन exercise या पहले ही दिन सुरुवात में एक या दो घंटे लगा तार exercise नहीं करनी चाहिए इससे आपकी जान तक जा सकती है और इसका solution है हमें mini exercise से exercise करना शुरू करना चाहिए और पहले दिन सिर्फ 5 या 10 मिनिट से ही exercise की सुरुवात करनी चाहिए जैसे सुरुवात में हम सिर्फ परायाम jogging फोरा बहुत हाथ पर को हिलाना ऐसे ही किसी normal exercise से पुरुवात कर सकते ही जिससे आपको दो वड़े फाइदे होंगे पहला long term habit ऐसा कहने से आप बिना बोर हुए बिना जादा effort करेगी आसानी से long term regular exercise करने की habit बनाना आपके लिए आसान हो जाएगा जोते चले जाएंगे जिससे भविष्ची में आप कठीन से कठीन exercise करने की बावजूद आपकी body को किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं सहना होगा इसलिए exercise की habit धीरे धीरे डबलब करें अब जान लेते हैं सिर्फ 5 दिनों में regular exercise करने की habit कैसे डालें जानता हूँ point first का solution बागी है पर मैंने जैसा कहा वो खास है तो उसका जवाब इंड में बताऊंगा अच्छा आप मुझे एक सवाल का जवाब दो पैसे की value को समझ कर आप जादा दिन तक पैसे कमाओगे या सिर्फ आप iPhone Titan Pro खरीदने के लिए पैसा कमा रहे हैं तब जादा दिन तक पैसा कमाओगे आपका तो मुझे नहीं पता लगिन इस सवाल का असली जवाब है option first जब आप सच में पैसे की value को समझ जाओगे कि पैसा life के लिए कितना जरूरी है तो पैसे की भचत भी करोगे और जिन्दगी भर पैसे भी कमाओगे क्योंकि आपको पैसे की value पता है कि पैसा नहीं होगा तो मैं भूखे मर जाओगा पैसा नहीं होगा तो मेरी family भूखे मर जाएगी पैसा नहीं होगा तो मुझे भीक मागनी पड़ेगी और पैसा नहीं होगा तो मुझे नंगा घूमना पड़ेगा और पैसे की वैल्यू समझने में कितना समय लगता है सिर्फ कुछ मिनिट या सिकेंड कोई 21 दिन या 3 महीने का समय नहीं लगता तो अगर इसी तरह आप exercise की वैल्यू समझ जाएं तो क्या हम regular exercise नहीं करने लगेंगे और मुझे नहीं लगता कि अगर पैसे की वैल्यू समझने में एक मिनिट या कुछ सिकेंड लगते हैं तो exercise की वैल्यू समझने में हमें 21 दिन या 3 महीने लगेंगे हाँ ये बात अलग है कि exercise की वैल्यू समझने में किसी को जिंदगी कम पर जाती है पर सची है कि वो जब भी समझता है बस कुछ सिकेंड या मिनिट्स में ही समझ जाता है तो अब बताओ क्या आपको पांच दिनों की जरूरत है रेगुलर एक्सरसाइज हैविट को बनाने के लिए अरे आपको सिर्फ कुछ मिनिट्स की जरूरत है पर अगर मैं सुरुआत नहीं ऐसा बोल देता तो आप शायद विश्वास ही न कर पाते इसलिए आप पर एक्सरसाइज की वैल्यू को बढ़ाओ और सिर्फ पांच दिन नहीं और सिर्फ पांच दिन नहीं कुछ मिनिटों में आप मजबूर हो जाओगे रेगुलर एक्सरसाइज करने के लिए जैसे लोग पैसा कमाने के लिए मजबूर हो जाते हैं और एक्सरसाइज की बैल्यू अपने माइन में बढ़ाने के लिए आप बुक्स पर हो exercise ना करना कितना खतरनाक है यह समझो जब आप exercise की real value समझ जाएंगे तो आप खुद बाखुद रोज exercise करने लगेंगे हिमत हारने वाले के लिए रास्ते छोटे नज़राते हैं और आखरी दम तक लड़ने वाले के लिए रास्ते खत्म नहीं होते अब अपने खास पॉंच first का जवाब समझ लेते हैं कारण first never start exercise जिसमें मैंने बताया था कि हम बिना जोस बिना motivation के exercise की habit डाल ही नहीं सकते और इसका solution है आपके life में एक ऐसा goal होना चाहिए जो आपके regular exercise habit को बनवाने में मुख की भूम का निभाएगा बिना goal के इंसान के लिए कुछ भी करना नमुम्किन है इसलिए पहले एक ऐसा goal बनाओ जो आपको अंदर से exercise करने के लिए मजबूर करें और मेरा मजबूर करने से मतलब है एक ऐसा goal जिसमें goal तो clear हो ही साथ में goal का why भी clear रहे कि आप वो goal क्यों बना रहे हैं क्या कारण है जिससे आपको exercise करनी है और ये why इतना strong बनाना है कि जब भी आप demotivate हों तो ये why आपको kick दे आपको आपके bad feeling से बाहर निकलने की वज़ा दे और ये strong heart तभी बनेगा जब आप exercise की real value समझोगे जो मैं पहले ही बता चुका हूँ ये goal setting मेरे बताएवे सारे solution में से सबसे खास और सबसे important है इस एक करन के बिना वो बाकी के डो reasons बेकार हैं क्योंकि जब आप exercise ही नहीं सुरू करोगे तो उन डो reasons का कोई role ही नहीं होगा इसलिए एक goal setting चरूर करें इस तरह आप मत 5 दिन में regular exercise करने की habit बना सकते ही अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद